रिश्ता संभालना मुश्किल, बनाना आसान है। रिश्ता संभालना मुश्किल, बनाना आसान है, संभाल के रखो, रिश्तों में भी जान है। ये पंक्तियाँ आप जैसे ही कुछ लोग अक्सर मिल जाते हैं जो ये प्रश्न पूछते हैं, और तभी लिखी थी कि रिश्ता बनाना मुश्किल, संभालना मुश्किल, बनाना आसान है। बना तो लेते हैं हम रिलेशनशिप्स बहुत आसानी से, पर उनको संभाल नहीं पाते। रिश्ता संभालना मुश्किल, बनाना आसान है, संभाल के रखो, रिश्तों में भी जान है। और संबंध कई तरह के होते हैं। संबंध सिर्फ गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का नहीं होता है, हाँ, संबंध पति पत्नी का नहीं होता खाली, संबंध माता पिता का नहीं होता खाली, संबंध मैत्री मित्रता का नहीं होता खाली, संबंध आपका परमात्मा से भी होता है, संबंध आपका आपकी कला से भी होता है, संबंध आपका अपने प्रोफेशन से भी होता है। तो यहाँ जब आपने ये प्रश्न किया ही है तो I would say let's take a wider picture of it. कोई भी संबंध, फिर वो तुम्हारा तुम्हारे प्रियतम या प्रेयसी से है, तुम्हारा तुम्हारे पति या पत्नी से है, तुम्हारा तुम्हारे माता पिता से या बच्चों से है, तुम्हारा तुम्हारे मित्रों से है, तुम्हारा तुम्हारे आराध्य से है, तुम्हारा तुम्हारे पैशन से है, तुम्हारा तुम्हारे प्रोफेशन से है। हर संबंध का सूत्र एक ही होता है। कोई भी संबंध इस सूत्र से बाहर नहीं है। बिल्कुल वैसे ही जैसे एक बिल्डिंग, पहले छोटे-छोटे घर हुआ करते थे, फिर तीन-तीन मंजिल के होने लगे, अभी तो बत्तीस-बत्तीस मंजिल के घर होने लगे, high rise buildings. But what is the architecture behind it? What is that that keep that high rise building stable? वो क्या है जो उस ऊंची बिल्डिंग को रोक करके रखता है? वो है उसकी नींव, जड़। अगर नींव जितनी ऊंची बिल्डिंग होगी ना, उसकी उतनी ही गहरी नींव होगी। छोटी सी नींव से, कच्ची नींव से, बिना गहरी नींव से ऊंची बिल्डिंग नहीं खड़ी हो सकती। बस यही रिश्तों का नियम है। जिस रिश्ते की नींव जितनी पक्की है वो रिश्ता उतना ही ऊंचा उठेगा, और जिस रिश्ते की नींव ही कच्ची है वो रिश्ता तो टूटेगा ही टूटेगा, बिल्कुल उस बिल्डिंग की तरह ढह जाएगा। वो नींव कैसे पक्की होगी? क्या छल के आधार पर, कपट के आधार पर, झूठ के आधार पर पक्की नींव रखी जा सकती है? नहीं।
तो अगर आप चाहते हैं कि आप एक relationship को मेंटेन करें, एक रिश्ते को मेंटेन रखें, तो आपको उसकी नींव सत्य के आधार पर रखनी होगी। आज आप झूठ बोल करके किसी को क्षणिक relationship तो दे सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म नहीं। यानी वो बिल्डिंग खड़ी तो हो जाएगी पर टिक नहीं पाएगी। रिश्ता संभालना मुश्किल है, बनाना आसान है। रिश्ता बनाना तो बहुत ही आसान काम है, वो तो कोई भी कर सकता है, लेकिन उस रिश्ते को संभाल करके रखना तो बहुत जटिल और कठिन काम है। और अगर उस रिश्ते को संभाल के रखना चाहते हो, चाहते हो कि तुम्हारी बिल्डिंग खूब लंबी हो, तब तुम्हें उसकी पक्की नींव तैयार करनी पड़ेगी और वो नींव तैयार होगी सत्य के आधार पर। कभी भी किसी रिश्ते की नींव झूठ पर मत रखो। The only and only solution, there are two solutions, I am coming to second solution. समाधान ये है कि जो है वो सत्य कहो, चाहे फिर प्रे, प्रे, प्रियतम से, प्रेयसी से, पति से, पत्नी से, बच्चों से। अरे हम तो पति पत्नी को झूठ बोल देते हैं, बच्चों से झूठ बोल देते हैं, बच्चों को बचपन से झूठ बोलते हैं। हम किट्टी पार्टी में जाते हैं और बच्चों को कहते हैं बेटे ज़रा डॉक्टर के होके आ रहे हैं। फिर आप कैसे एक्सपेक्ट करोगे कि वो बच्चा नहीं आपसे झूठ बोलेगा? हाँ, आप अपने प्रियतम या प्रेयसी से झूठ बोलते हैं तो फिर आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो आपसे नहीं झूठ बोले? एक हमारे बड़े प्रिय थे, तो उन्होंने हमें कहा भाई जब तक पकड़े ना जाओ तब तक चोर कैसे, जब तक पकड़े ना जाओ तब तक चोर कैसे? नहीं, बिल्कुल उस दिन का इंतज़ार मत करो कि जब पकड़े जाओगे। चोर तो तुम अब भी हो, तुम झूठ बोलते हो तो तुम चोर हो, तुम चोरी करते हो तो तुम चोर हो। हाँ, जब पकड़े गए तो घोषित चोर हो जाओगे, पर तुम्हारा ज़मीर, तुम्हारी आत्मा, तुम्हारी अंतरात्मा तो जानती है कि तुम चोर हो। उसके लिए तुम्हें किसी और को जताने की या बताने की आवश्यकता थोड़ी ना है, है ना? तो कोई भी relationship की नींव सच पर रखो। अगर आपके रिश्तों में सम, समस्या आ रही है तो पहली चीज़ तो सच बोलो। दूसरी चीज़, communication is very very important. हम लोग अक्सर सोचते हैं कि चलो let go, चलो जाने दो। नहीं, हम बात करके हर समस्या का समाधान निकाल सकते हैं। जब दो देशों में बात करके युद्ध सुलट जाते हैं तो तुम तो दो व्यक्ति हो। अपने परमात्मा से अपने दिल की बात कहो, अपने गुरु से अपने दिल की बात कहो, अपने प्रियतम प्रेयसी से, पति पत्नी से, माता पिता से, बच्चों से। अपने बच्चों को कब बताया उनकी आंखों में आंखें डाल के, बेटा मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, माँ बाप को कब आखिरी बार कहा था, माँ मैं तुझे बहुत प्यार करता हूँ। Express what you feel, this is very important. और ये छोटा सा आधार होता है जो बहुत बड़े बड़े रिश्ते ख़त्म कर देता है। जो मन में कह दो, किसी का कुछ बुरा भी लगा कह दो, पर कैसे कहोगे सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात न ब्रूयात न, न ब्रूयात सत्यम अप्रियम। शास्त्र भी कहते हैं सत्य बोलो पर प्रिय बोलो। ऐसे नहीं कि काणे को अरे तू तो काना है, अरे काणे ने पीट दिया तुम्हें, फिर कहोगे अरे हमारे गुरुजी ने कहा था सच बोलना। हम्म? किसी की कोई बात बुरी लगी, सही समय पर, सही वक्त पर, सही तरीके से उन्हें बताओ। ये नहीं कि जिस वक्त बुरी लगे, देखो अब मैं तुम्हें इस वक्त बता रही हूँ ना, मैं तुम्हें बता रहा हूँ ना। अरे जो ऑलरेडी हाइपर है, जिसका अपने ऊपर कोई नियंत्रण नहीं है इस वक्त, जो गुस्से में है, उस वक्त तुम काणे को काणा कहोगे तो, तो काणा तुम्हारा कत्ल ही कर देगा। <laughs> तो क्या करना है, प्रतीक्षा करनी है सही समय की, सही समय पर, सही तरीके से, सही ढंग से सही बात कहनी। यही तो हमारी कूटनीति है, यही तो हमारी डिप्लोमेसी है। और भारत तो सॉफ्ट डिप्लोमेसी की पावर है भाई। और तीसरा और अंतिम कार्य आपको समझना होगा। तो पहला हुआ कि सच की नींव रखो, ऑनेस्टी की नींव रखो। जहां झूठ आया रिश्ता खत्म, फिर चाहे वो तुम्हारा तुम्हारे परमात्मा से ही क्यों नहीं है। याद रखना इस बात को। दूसरा, जो मन में कहो, एक्सप्रेस योरसेल्फ, हमेशा बताओ। तीसरा और बहुत ही महत्वपूर्ण ये कि बदलाव से विचलित मत हो। 90% रिश्ते किसी से भी, पार्टनर्स के, professional पार्टनर्स के, मित्रों के, क्यों ख़त्म हो जाते? तुम बहुत बदल गए, तुम अब पहले जैसे नहीं रहे। इस फैक्ट को एक्सेप्ट करो कि कोई पहले जैसा नहीं रहता है। प्रकृति का नियम है कि प्रतिपल तुम्हारा शरीर बदल रहा है, प्रतिक्षण तुम्हारा मन बदल रहा है, तुम्हारी भावनाएं बदल रही हैं। और प्रकृति का ही नियम है कि बदलाव ही प्रकृति है, बदलाव ही सृष्टि है। अगर बदलाव ना हो, परिवर्तन ना हो, तो सृष्टि आगे नहीं बढ़ेगी। इस सच को एक्सेप्ट करो कि जो व्यक्ति दस साल पहले जैसा था वो ऐसा नहीं है, या जो एक हफ्ता पहले था वैसा भी नहीं है। वो बदलेगा, तुम भी बदलोगे। और इस बदलाव को जितनी जल्दी एक्सेप्ट कर लोगे, जितनी जल्दी अपना लोगे, उतना ही आसानी से तुम भी जी पाओगे और दूसरा व्यक्ति भी जी पाएगा। तो तुम्हें ये एक्सेप्ट करना है कि बदलाव, change is universal, change is the ultimate truth. बदलाव ही सबसे बड़ा सत्य है। और जिस दिन ये सत्य अपना लोगे तो तुम बहुत बदल गए हो।
तुम वैसे नहीं रहे जैसे मैंने तुम्हें पसंद किया था। वो बदलेंगे, आप भी बदलोगे। आओ इस बदलाव को भी तो एक्सेप्ट करते हैं, आओ इस बदलाव का आनंद लेते हैं। हाँ, अगर वो बैड टर्म्स में है तो जो सेकंड पॉइंट हमने बताया कि आप उन्हें बताओ प्यार से, सही समय पर, सही वक्त पर, सही तरीके से कि भाई ये चीज़ हो रही है, ये परिवार के लिए और हमारे लिए उचित नहीं है, तो इसको ज़रा ठीक कर लो। और फिर चौथी चीज़, अगर कुछ भी ना हो आचार्य जी फिर क्या करें, है ना? तो चौथी चीज़ की बात पहले करके देख लो तीनों, फिर बताएंगे कि वो भी ना हो तो क्या करें। लेकिन हंड्रेड परसेंट देना है अपना इन तीनों में, ये नहीं कि आधा अधूरा प्रयास। आधा अधूरा प्रयास सिर्फ आधे अधूरे ही रिजल्ट्स देता है। हंड्रेड परसेंट प्रयास करोगे तभी हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा।